आज हमारा रसीपी है वेज़ेटेबल स्पाइसी केक सामगरी देखेंगे एक कप है मैंने बारिक सूजी लिया है आधा कटोरी दही उससे भी आधा यानि वन फोर्थ कप तेल सौल्ट एक बारिक कटी हुई ओनियन एक बारिक कटी हुई गाजर एक बारिक कटी हुई टामाटर एक बारिक कटी हुई क्यापसिकम थोड़े सी कोतिमीर गार्निशिंग के लिए जीरा एक चमच अध्रकलसुन छोटे-छोटे काटके रखा है मैंने दो छोटे-छोटे काटे हुई मिर्ची और थोड़े से कटी हुई पनीर एक चमच बड़ी सोब एक चमच गरम मसाला एक चमच लाल मिर्ची पाउडर आधा चमच विनेगर एक चोटे-चमच बेकिंग पाउडर आधे-चोटे-चमच इनो अब हम एक बॉल में रवा डालेंगे और तेल डालेंगे और अपना दही डालेंगे और स्वाद के अनुसार नमक डालके इसको अच्छा सा मिलाएंगे अब यह थोड़ा सा मिलने के बाद हम इसमें एक कप पानी धीरे-धीरे मिलाके जैसे हम केक का बैटर तयार करेंगे उसी कंसिस्टनस से हम इसको अच्छा सा मिलाके एक ढखकन ढखके दस मिनट तक रेस्ट करने के लिए रख देंगे बैटर हमें कुछ इस तरह चाहिए यह रेस्ट होने तक हम इसका मसाला तयार करेंगे अब हम कड़ाई में वनफोर्थ कप तेल डालेंगे यानि कि दही जितना लिया था उतना ही हमें तेल यूज करना है और आधा हमने वनफोर्थ कप उसमें रवा में डाला था और वनफोर्थ कप अब तड़का में डालेंगे और बाके सारे चीज़े हम इसमें एक-एक करते हुए डालके हलका सा फ्राइ करके रख देंगे जादा नए करना है जैसे हम प्रैटिस के लिए करते है वैसे ही इसको भी हलका सा भुनके तयार करना है इसमें हम कुत्मीर और हरी मिर्ची पनीर इसको छोड़के बाके सामगरे डालके हम हलका सा भुनके निकाल देंगे दोस्तों एक बार इसे बना के देखें बहुत ही बढ़िया रहेगा अपने धोकला से भी ये ज़्यादा टेस्टी रहेगा और मज़ेदार भी रहेगा अब हम इसमें लाल मिर्ची पाउडर नमक और गरम मसाला डालेंगे आप चाहे तो ब्लैक पेपर पाउडर भी डाल सकते हो या खलूंजी भी डाल सकते हो आपको जो मसाला पसंद है वो भी आप डाल सकते हो या पावभजी मसाला भी आप डाल सकते हो इससे और भी इसका टे हमारा आटा सेट हो चुका है अब हम इसमें बाकी सामगरी डाल के मिक्स करेंगे हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर एक चम्मच छोटी चम्मच सोडा मैंने यहाँ पर इनो लिया है और विनेगर लिया है आप विनेगर से ज़ादा अच्छा लगेगा अगर आधा निम्बू इसमें निचोड़के डालेंगे तो निम्बू से इसका स्वाद और भी बढ़िया बनेगा दोस्तों आपके घर में जो सामगरी है उसी से आप आसानी से स्पाइसी केक बना सकते हैं बच्चे वेज़ेटेबल्स खाते नहीं हैं अगर ऐसा केक बना के देंगे तो बहुत ही बढ़िया लगेगा एक बार इसको अच्छा सा मिला के आप इसमें दो चम्मच शक्कर भी डाल सकते हो मैंने डाला नहीं है आप चाहे तो डाल सकते हो शक्कर से इसका स्वाद और भी बढ़िया बनेगा और कुछ भी जैसे मैदा बेसन जो पसंद हो आप इसमें एक चम्मच या दो चम्मच डाल सकते हो अब हम एक केक मॉल्ड लेंगे उसको अच्छा सा तेल से ग्रीस करेंगे थोड़ा सा मैधा स्प्रेड करके मिक्षर इसमें डालके हल्का सा टैप करेंगे कटी हुए पनीर पीस, कोतमीर और हरी मिर्ची इसके उपर स्प्रेड कर देंगे मैंने यहां पर बड़ा कड़ाई ग्यास के ऊपर रखा है और उसके अंदर एक स्टैंड भी रखा है इसको पांच मिनट पहले प्रिफिट करने के लिए रखा है अब हम अपना मिक्षर का बॉल इसमें रख देंगे और ठीक 15 मिनट तक हम इसको बेक करेंगे अब 15 मिनट हो चुका है यह देखे अपना स्टिक खाली बाहर आ गया यानि कि हमारा केक बन के तयार है अब हम इसको ठंडा करके एक चाकू की सहाईता से बॉल डर से अच्छा सा इसको निकालेंगे और एक प्लेट में ट्रांसफर कर देंगे अब हमारा केक बन के तयार है अब हम इसे अपने पसंद के हिसाब से काट के सर कर देंगे हमारा वेजी और स्पाइसी केक रेडी